तो हेलो गाइस, आज मैं आपको MX taka tak एप्लीकेशन के बारे में बताने जा रहा हूं। तो आपको वीडियो में बने रहना है, वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है। अगर आप वीडियो को स्किप कर देते हो तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। ओके गाइस, तो आपको जाना है सबसे पहले प्ले स्टोर में। प्ले स्टोर में जाने के बाद में आपको MX taka tak एप्लीकेशन को सर्च कर लेना है। सर्च करने के बाद में MX taka tak एप्लीकेशन को अपडेट कर ले। तो मैं आपके सामने MX taka tak एप्लीकेशन को अपडेट पे लगा दिया हूँ। तो आपको भी MX taka tak एप्लीकेशन को अपडेट कर लेना है। अपडेट करने के बाद ओपन कर लेना है। तो आप देख सकते हो जो है अपडेट हो गया। तो मैं आपके सामने ओपन कर लेता हूँ। जैसे ओपन किया तो आप देख सकते हो टकाटक बाई मौज लिख के आ गया है। तो MX taka tak एप्लीकेशन को मौज एप्लीकेशन ने खरीद लिया, आप देख सकते हो। जैसे ही आप MX taka tak ओपन करते थे तो केवल MX taka tak लिख के आता था, लेकिन अब आप अगर ओपन करोगे तो आप देख सकते हो टकाटक बाई मौज लिख के आ रहा है। तो चलिए आपको बता देता हूँ कि न्यू अपडेट क्या है MX taka tak का। तो आपको वीडियो में बने रहना है, वीडियो को बिल्कुल स्किप नहीं करना है। अगर आप वीडियो को स्किप कर देते हो तो आपको बिल्कुल समझ में नहीं आएगा। तो आप देख सकते हो आपको जाना है राइट साइड में मी के ऑप्शन पे। जैसे आप राइट साइड में मी के ऑप्शन पे जाओगे तो आपको थ्री लाइन वाइट वाइट ऊपर में बना दिख जाएगा, तो आपको उस पर क्लिक करना है। जैसे आप इस पर क्लिक करोगे तो आप देख सकते हो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। ऊपर में आपके सामने दिख रहा है क्रिएटर सेंटर, आप यहाँ पे देख सकते हो क्रिएटर सेंटर दिख रहा है। और फिर उसके बाद में वॉलेट दिख रहा है। फिर उसके बाद में आप यहाँ पे देख सकते हो गेम सेंटर दिख रहा है। और फिर उसके बाद नीचे देख सकते हो डाउनलोड दिख रहा है। और उसके बाद आप देख सकते हो व्हाट्सएप स्टेटस सर्वर और उसके बाद सेटिंग दिख रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। तो पहले केवल जो है क्रिएटर सेंटर दिखता था और फिर उसके बाद में गेम सेंटर दिखता था, फिर उसके बाद में डाउनलोड दिखता था और उसके बाद में व्हाट्सएप स्टेटस दिखता था और जो लास्ट है वो सेटिंग दिखता था, जैसे कि मैं आपको यहाँ पे बता। तो जो न्यू अपडेट हुआ है, जो न्यू फ्यूचर डाला गया है MX taka tak में, आप यहाँ पे देख सकते हो wallet add kiya गया है। तो आपको वॉलेट पे क्लिक कर लेना है। जैसे आप वॉलेट पे क्लिक करोगे तो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा, आप देख सकते हो लिखा है रिवार्ड्स, ओके गाइस, और जीरो दिख रहा है। तो यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ जहाँ पे जीरो दिख रहा है राइट साइड में। अगर आप यहाँ पे क्लिक करते हो आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो आप यहाँ पे देख सकते हो जीरो दिख रहा है और उसके बाद में विड्रॉल नाउ दिख रहा है, आप यहाँ पे देख सकते हो। विड्रॉल नाउ के बाद आप यहाँ पे देख सकते हो रिवार्ड्स ट्रांजैक्शन लिख के आ रहा है और लास्ट में आप यहाँ पे नीचे देख सकते हो लिखा है नो रिवार्ड्स ट्रांजैक्शन, आप यहाँ पे देख सकते हो। यानी कि अभी यहाँ पे कोई भी ट्रांजैक्शन नहीं हुआ है, इसके लिए नो रिवार्ड्स ट्रांजैक्शन यहाँ पे लिख के आ रहा है। अगर आप यहाँ पे कोई भी ट्रांजैक्शन करते हो तो नीचे शो करेगा। ओके गाइस, तो MX taka tak का अभी इनका न्यू अपडेट है। अभी यहाँ पे कोई भी ट्रांजैक्शन और कोई भी मनी नहीं मिला है, इसके लिए यहाँ पे जीरो दिख रहा है। तो MX taka tak का न्यू अपडेट यही था गाइस। MX taka tak में वॉलेट को ऐड किया गया है।
और अभी और कुछ न्यू फ्यूचर नहीं ऐड हुआ है MX taka tak में। जैसे ही कुछ न्यू फ्यूचर ऐड किया जाएगा तो उसके बारे में मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। ओके गाइस, तो मैं आपको यही बोलूँगा, आपको सर्च पे जाना है, जितने भी हैशटैग यहाँ पे दिए गए हैं आपको हर हैशटैग पे वीडियो बना लेना है, तो आपको व्यूज़ ज़्यादा आएंगे और आपके वीडियो पे लाइक्स भी ज़्यादा आएंगे और आपका फॉलोअर्स भी ज़्यादा इंक्रीज होगा। तो ये हमारा वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम, बाय बाय।